Hello everyone, welcome back to Adda247. So आज का ये जो पहली क्लास है, this is going to be the first class for the course of State Bank of India CBO circle based officer. Recently vacancy निकली थी, काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है सभी एस्पायरेंट्स के लिए। तो अब अगर हम बात करें तो काफ़ी कम एग्जाम ही बचते हैं। अगर इस साल की हम बात करें, जैसे कि आपका SBI PO पूरा बचता है, SBI clerical बचता है, उसके अलावा दो जो और नए एग्जाम्स आए हैं, पहला है SBI CBO and एक NHB। तो NHB के लिए भी हम डेडिकेटेड कोर्स लेके आएंगे। इसका जो है cbo का आज से हम कोर्स स्टार्ट कर रहे हैं, तो सारी क्लासेस जो है आज आपको आ, देखने को मिलेंगी। पेड क्लास भी होगी, साइमल्टेनियसली यूट्यूब चैनल पे भी आ, होगा। तो आप लोग फटाफट एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए सो that maximum लोग इस क्लास का फ़ायदा ले सकें एंड अपनी तैयारी को और बेहतर तरीके से बूस्ट कर सकें। एंड जो भी हमारा पेड कोर्स है उसकी सारी डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। So very warm welcome and a very good morning. तो इस कोर्स की ये पहली क्लास होने वाली है। टॉपिक जो हम डिस्कस करेंगे that will be alphabet test. तो अल्फ़ाबेट टेस्ट का अगर हम वेटेज की बात करें तो जनरली एक से दो क्वेश्चन या मैक्सिमम तीन क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं अल्फ़ाबेट टेस्ट से। अब इस पे कितने अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन होते हैं, सारे क्वेश्चंस पहले हम थ्योरी पढ़ेंगे, उसके बाद हम एक गुड नंबर ऑफ क्वेश्चंस को सॉल्व भी करेंगे, ठीक है। तो आ, Sonu Samuel, Mohammad Afsar, Jitendra, Manisha, Ankur Saini, a very good morning and a very warm welcome. चलिए, तो आज आपको पहली क्लास ये रीजनिंग की देखने को मिल रही है। इसके बाद बाकी सारे सब्जेक्ट्स की भी अपने शेड्यूल के हिसाब से आज आपको सेशंस मिलेंगे देखने को। पहली क्लास है इसलिए यूट्यूब पे ये आपको फ्री में भी, मतलब आप अगर आप कोर्स में नहीं है तो भी आप ये देख सकते हैं यूट्यूब पे, बट कल से जो रेगुलर क्लासेस हैं वो ओनली फॉर पेड स्टूडेंट ही होंगी। तो आज आप एक ग्लिम्स ले सकते हैं कि आ, कैसा क्या सिलेबस रहने वाला है, कैसा क्या टॉपिक रहने वाले हैं, कैसा क्या कंटेंट रहने वाला है, ठीक है। सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है, this is our course. आज तीन नवंबर है तो आज से कोर्स स्टार्ट हो चुका है and this is the first class for SBI CBO course, ठीक है। तो यहाँ पे सारी चीज़ें आपके सारे सब्जेक्ट्स अच्छी तरीके से, काफ़ी बेहतरीन तरीके से कवर करवाए जाएंगे। रीजनिंग पार्ट जो है वो मैं आपका टेक केयर करूँगा। एंड रीजनिंग से रिलेटेड एक डाउट और आता है बच्चों में, वो पहले क्लियर कर देते हैं कि जो उसका notification है उसके अंदर अलग से कहीं पे रीजनिंग मेंशन नहीं है, तो ये पढ़े या नहीं पढ़े। तो लास्ट एग्जामिनेशन जब हुआ था सेम का SBI CBO का, तो उस notification में भी अलग से रीजनिंग मेंशन नहीं थी, बट स्टिल कुछ क्वेश्चंस आए थे सिटिंग अरेंजमेंट में से, ब्लड रिलेशन से, डायरेक्शन से, राइट। तो इस बार भी सेम ही चीज़ है, notification में अलग से मेंशन नहीं है, लेकिन हमें वो चीज़ तैयारी करके चलनी है सो that अगर वो क्वेश्चंस आते हैं जो कि आएंगे ही, तो हमसे एक भी क्वेश्चन मिस ना हो, सारे क्वेश्चंस का हम अच्छे से आंसर कर पाए, ठीक है। तो इसलिए भी ज़रूरी है। तो Just try using code Y five three seven for the discount, जो कि है 77% डिस्काउंट। उसके अलावा एक दो नए नए बैच और हैं, जैसे कि मिशन एनएचबी हो गया, एनएचबी की नोटिफिकेशन भी आई है, इसमें थोड़ा सा टाइम है, 11 नवंबर से स्टार्ट होगा, बट लिमिटेड सीट्स ही हैं, तो यहाँ पर भी आप रजिस्टर खुद को कर सकते हैं एनएचबी रिलेटेड। जिनका भी एग्जाम कल आईबीपीएस पीओ प्रीलिम्स का कल रिजल्ट ऑलरेडी आउट हो चुका था, 3 बजे के आसपास आफ्टरनून में हुआ था। तो नाउ डेफिनेटली हमारा नेक्स्ट टारगेट क्या रहने वाला है, पीओ मेंस। सो उससे रिलेटेड भी डेडिकेटेड कोर्स स्टार्ट है, कल से स्टार्ट होगा नवंबर 4 से, तो यहाँ पर भी आप एनरोल कर सकते हैं। Apply the same code Y five three seven, जो कि आपको देगा 77% डिस्काउंट। ठीक है, तो सेशन को अब स्टार्ट करते हैं। अल्फ़ाबेट टेस्ट, अल्फ़ाबेट टेस्ट में क्या कुछ ज़रूरी चीज़ें हैं <clears throat> वो हम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले तो अल्फ़ाबेटिकल सीरीज हम सबको पता है, बचपन से हम पढ़ते आ रहे हैं A B C D F G, लेकिन उससे रिलेटेड कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हमें ध्यान में रखनी है, उसको उसी तरीके से समझना है, पढ़ना है और याद रखना है, सो that जब हम क्वेश्चन सॉल्व करने बैठें तो हमारा ज़्यादा टाइम ज़ाया ना हो, कम से कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा एक्यूरेसी के साथ हम वो सॉल्व कर सकें। ठीक है, तो पहली चीज़ तो देखिए ये आज के बाद हम ए बी सी डी, ये जो अल्फ़ाबेटिकल सीरीज होती है, इसको इस तरीके से याद रखेंगे। ठीक है, अब इसके पीछे लिखने का रीज़न ये है कि आपको पता है टोटल 26 अल्फ़ाबेट्स होते हैं, तो 26, 26 एक इवन नंबर है, इसको हम दो अलग इक्वल इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, 13 13। तो अगर आप देखेंगे place value of A is 1, place value of M is 13, और ये आपका हो जाएगा 14, then 15, 26, ये हो जाएगा 26। इस तरीके से लिखने का कारण ये है क्योंकि कई बार क्वेश्चंस जो है आगे और भी टॉपिक्स में यूज होता है, जैसे कोडिंग डिकोडिंग हो गया, वहां पे अपोजिट पेयर्स का रोल बहुत इंपॉर्टेंट होता है, अपोजिट पेयर्स पे बेस्ड क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो अभी अपोजिट पेयर्स क्या होते हैं, अपोजिट पेयर्स क्लियरली आपको दिखें, इसलिए भी इसको इस तरीके से लिखा गया है, जैसे कि ए के अपोजिट जेड है, बी के अपोजिट वाई है, सी के अपोजिट एक्स है। तो एक टॉपिक वाइज टॉपिक जब हम आगे बढ़ेंगे, कोडिंग डिकोडिंग चैप्टर में जाएंगे, तभी भी इसका यूज वहां पर भी होगा। इसलिए भी अल्फाबेट टेस्ट जो है एंड उसमें भी अल्फाबेटिकल सीरीज किस तरीके से लिखनी है, कैसे याद करनी है, इसलिए भी जरूरी हो जाता है। ठीक है, तो पहली चीज जो हम इसमें याद करेंगे वो इनकी प्लेस वैल्यू होगी। बार बार इस ऐसे फिंगर्स पे काउंट करने की जरूरत नहीं है, तो इससे अच्छा है कि हम इन सब की प्लेस वैल्यू एकदम मुंह जबानी याद कर लेते हैं। ठीक है, तो उसके लिए हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिक्स कह लीजिए या फिर वर्ड्स कह लीजिए, जिनकी हेल्प से हम इनको रिटेन कर सकते हैं कि इसकी प्लेस वैल्यू ये है, इसकी ये है। बार बार फिंगर्स पे काउंट नहीं करना पड़ेगा कि G H I J K L M इसकी 7 है, इसकी 8 है, इस तरीके से। तो ए की प्लेस वैल्यू हमें पता ही है, ए बी सी, इसके लिए कोई ट्रिक की रिक्वायरमेंट नहीं है। इनिशियल अल्फाबेट है A B C 1 2 3, सबको याद है। इनफैक्ट डी तक आप याद कर सकते हैं, इसके लिए कोई जरूरत नहीं है। ठीक है, ई की 5 होती है, देखिए ई की प्लेस वैल्यू है फाइव। अगर आप फाइव बोलते हैं, अगर आप फाइव बोलते हैं तो ई की साउंड आती है उसमें, E five five E, right, five E E five. तो उससे हम रिलेट करके बोल सकते हैं कि ई की जो प्लेस वैल्यू है वो फाइव है, ठीक है। एफ देखिए, एफ से एक वर्ड होता है फिक्स, तो फिक्स और सिक्स सिमिलर साउंड कर रहे हैं, fix six, E five, E five fix, F से fix six, place value of F will be six, ठीक है। जी सेवन, जी सेवन एक ऑर्गेनाइजेशन है, जी सेवन एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसकी हेल्प से हम याद कर सकते हैं जी सेवन ऑर्गेनाइजेशन। तो ई फाइव एफ फिक्स यानी कि सिक्स, जी सेवन एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है। एच एट, एच का एट कैसे? एच को अगर आप ऊपर से और नीचे से ऐसे बंद कर देंगे तो ये एक एट जैसी शेप ले लेगा, सो एच इज एट, ठीक है। आई इज नाइन, कैसे? आई, अगर आप नाइन बोलते हैं, नाइन, अगर आप नाइन बोलते हैं तो आप उसमें एक साउंड आएगी आई की, आई नाइन। दो तीन बार अगर हम प्रैक्टिस करेंगे, बोलेंगे, याद करेंगे तो फटाफट से याद हो जाएगा आसानी से, ठीक है। I nine, nine I, I nine, nine I, इस तरीके से हम इसे याद कर सकते हैं। Place value of I is nine. J, एक word E J O T Y, ये वर्ड आप सभी लोगों ने कहीं ना कहीं कभी ना कभी जरूर पढ़ा होगा, तो कोई बताएगा इसका मतलब क्या है? मतलब, मतलब तो कुछ नहीं है, but what is the special thing about this E J O T Y, कोई बताएगा? तो अगर आप इस वर्ड को ध्यान से देखेंगे तो सारे जो अल्फाबेट्स हैं इनकी प्लेस वैल्यू पांच के मल्टीपल्स में, E is five, J is ten, ये आपका पंद्रह है, टी इज ट्वेंटी और वाई इज ट्वेंटी फाइव। अब इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, चलिए ये तो हमने देख लिया कि पांच के मल्टीपल्स में, उसके बाद क्या, तो उसके बाद देखिए ये कि अगर आपको ई की प्लेस वैल्यू यहाँ से, अ, पांच याद है तो ई के आस और पास यानी कि जस्ट पहले और जस्ट बाद वाले की जो प्लेस वैल्यू ऑफ ई के रेफरेंस से निकाल सकते हैं। सिमिलरली जे अगर आपको टेन पता है तो जे के इलेवन हो जाएगा, जे से पहले आई वो आपका नाइन हो जाएगा। दैट्स राइट गगन शर्मा, ठीक है, इसलिए भी ई जो टी जो है इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो यहाँ पे जे टेन यहाँ से आप याद कर सकते हैं। के इलेवन, के इलेवन कैसे याद करेंगे? किंग्स इलेवन पंजाब याद है, किंग्स इलेवन पंजाब आईपीएल की टीम, तो के इलेवन ऐसे याद कर लेते हैं। के इलेवन मतलब किंग्स इलेवन पंजाब की क्रिकेट टीम पता ही है, तो के इलेवन हो गया। के के बाद एल, एल ट्वेल्व, अगर आप ट्वेल्व बोलते हैं, अगर आप ट्वेल्व प्रोनाउंस करते हैं तो इसमें साउंड ऑफ एल आपको दिखेगी, दिखेगी मतलब महसूस होगी, सुनाई देगी। L twelve, L twelve, that is right Gagan, Kings Eleven Punjab, right. L twelve, तो उससे हम रिलेट कर सकते हैं, place value of L is twelve, ठीक है। तो ये हो गया टेन, इलेवन, ट्वेल्व। अब देखिए जो स्टार्टिंग में मैंने आपको बोला था कि टोटल ट्वेंटी सिक्स अल्फाबेट्स हैं, तो उसको थर्टीन थर्टीन की दो रो में लिख देते हैं, तो प्लेस वैल्यू उसकी कितनी हो जाएगी, थर्टीन हो जाएगी, थर्टीन और फोर्टीन। ये आपको पता है कि जब अगर इवन नंबर ऑफ कोई भी एंटिटी होती है, इवन नंबर ऑफ एंटिटी होती है, तो उसमें मिड टर्म जो होगा दो होंगे। अगर ऑड है जैसे कि पाँच सात नौ, तो उसमें मिड टर्म एक होगा, ऐसे हम याद कर सकते हैं, मतलब ये एक बेसिक सा फंड है। तो यहाँ पे छब्बीस अल्फाबेट्स हैं तो मिड टर्म दो होंगे, एक थर्टीन हो जाएगा, एक फोर्टीन हो जाएगा। एम और एन की प्लेस वैल्यू हम इस तरीके से याद कर सकते हैं। L twelve, yes Gagan, L M यहाँ तक हो गया। ओ फिफ्टीन है, कहाँ से, ईजोटी से। एम और एन हो गया, O is fifteen, P sixteen. P sixteen कैसे याद करेंगे, ओ के रेफरेंस से याद कर लेंगे। ओ अगर पंद्रह है, ओ पी, ओ पी। अच्छा, पूरी अल्फाबेटिकल सीरीज में काफी ऐसे अल्फाबेट्स हैं जो हमें बचपन से प्रैक्टिस है, हमें पता है कि इसके बाद याद है, जैसे L M N O, P Q R S T, Q R S T, T U V W, इस तरह से हम बोलते रहते हैं तो हमें याद है, प्रैक्टिस ऑलरेडी। तो ओ पी, ओ पंद्रह हो गया, ईजोटी से पी सिक्सटीन हो गया, क्यू आपका सेवनटीन हो जाता है। क्यू से एक वर्ड है क्वीन, क्यू से एक वर्ड है क्वीन, और अगर आप सेवनटीन बोलेंगे तो दोनों में देखिए double E N, double E N, तो उसमें साउंड है किसकी, ईन की। क्यू से क्वीन सेवनटीन, ऐसे हम याद कर लेंगे, फटाफट से याद हो जाएगा, रिटेन भी रहेगा काफी लंबे अरसे तक, ठीक है। क्यू क्वीन सेवनटीन, दोनों में साउंड किसकी है, डबल ई एन की, तो क्यू क्वीन सेवनटीन। क्यू हो गया, क्यू के रेफरेंस से आर और एस याद कर लो, अठारह और उन्नीस। जब क्यू सेवनटीन है, क्यू से क्वीन है, सेवनटीन है, तो आर एस कितना हो गया, अठारह और उन्नीस हो गया। अलग से सबके लिए ट्रिक की क्या जरूरत है, जो लिमिटेड चीजें, जरूरत वाली चीजें वही याद कर लेते हैं। आर से राजा कर लो, कोई इशू नहीं है। आर एस हो गया, उसके बाद टी ट्वेंटी आ गया, ईजोटी से भी और टी ट्वेंटी, अभी तो वर्ल्ड कप चल ही रहा है, टी ट्वेंटी, राइट, तो वैसे ही हमको याद रहेगा। टी से क्या है, twenty, place value of T is twenty. T की हेल्प से मैं यू और वी याद कर लूंगा, कितना, इक्कीस एंड बाईस, ठीक है। टी की हेल्प से हम याद कर लेंगे यू वी, इक्कीस और बाईस, टी यू वी। अब उसके बाद है डब्लू। अगर देखिए एम की प्लेस वैल्यू थर्टीन है, एम को अगर मैं अपसाइड डाउन फ्लिप कर दूं तो ये डब्लू बन जाएगा, तो तेरह का तेईस कर दो, डब्लू will be twenty three. उसके बाद एक्स वाई जेड लास्ट के तीन, चौबीस पच्चीस छब्बीस, ये हो गए आपके क्या प्लेस वैल्यू कि how to learn and how to retain. Twenty one उफ यू एंड एफ। चलिए ठीक है, यहां तक कोई डाउट है तो बताइए। पूरी स्क्रीन विजिबल अच्छे से देख लीजिए एक बार।
ठीक है, तो ये जो भी हमने अभी कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स लिखे, हिंट्स मान लो, कुछ भी मान लो, ये इसके लिए थे कि आपको प्लेस वैल्यू कैसे सबकी याद रखनी है। अभी इंपॉर्टेंट क्यों है, देखिए अगर आप याद नहीं भी करते तो भी इस पे बेस्ड अगर कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आप उसे सॉल्व तो कर ही लेंगे, इतना आपको भी पता है, मुझे भी पता है। बट एग्जामिनेशन की अगर बात करें तो केवल क्वेश्चन सॉल्व करने से कुछ नहीं होता है, आपको कम टाइम में भी क्वेश्चन सॉल्व करना है और वो भी सही। Because अगर आप एक मिनट में एक क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं तो कोई दूसरा स्टूडेंट होगा जो उस एक मिनट में उस एक मिनट वाले क्वेश्चन को हो सकता है चालीस सेकंड में कर दे, तो उसके पास बीस सेकंड एक्स्ट्रा बचे। ऐसे उसने पाँच सेकंड पाँच क्वेश्चन कर दिए तो सौ सेकंड हो गए, एक मिनट, तो वो आपसे ज़्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट करेगा, ज़्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट करेगा तो ज़्यादा मार्क्स लाने की भी प्रोबेबिलिटी है। इसलिए स्पीड भी मैटर करती है। तो इसलिए आपको ये बताया गया है ताकि आपको दोबारा से याद नहीं करना पड़े। गगन शर्मा, रोज क्लास होती है, मतलब होगी, बट यूट्यूब पे ये पहली और आखिरी ही क्लास है, केवल फर्स्ट क्लास है आज, इसलिए just to give you the live experience की पेड क्लास किस तरीके से कंडक्ट करवाई जाती है, क्या उसका मेथड रहता है कंटेंट डिलीवर करने का कंटेंट क्या होता है। तो आज की केवल पहली क्लास केवल रीजनिंग की नहीं, बाकी सारे सब्जेक्ट्स की भी आपको मिलेंगी यूट्यूब पे। बट कल से तो केवल ऑब्वियसली पेड स्टूडेंट्स के लिए ही पेड वाले प्लेटफॉर्म पे ही विजिबल होगी, यूट्यूब पे नहीं होगी। ठीक है, तो हमने I suppose कि आपने इसकी प्लेस वैल्यू याद कर ली। अब इसको ऐसे लिखने का जो रीजन था कि भैया अपोजिट पेयर्स भी हमें याद करने, तो अपोजिट पेयर्स कैसे याद करेंगे अब वो याद कर लेते हैं। ठीक है, तो ए जेड के अपोजिट है, इसमें तो कोई ट्रिक की जरूरत नहीं है, ये तो आपको दिख ही रहा है। क्या दिख रहा है कि ए जो है जेड के अपोजिट है, तो ए और जेड अपोजिट पेयर्स हो जाएंगे, इसमें कोई ट्रिक की रिक्वायरमेंट तो है नहीं। ए जेड के अपोजिट है पता है, बी वाई के अपोजिट है। चलिए आप लोगों से पूछते हैं, नंबर वाली चीज सारी मैंने बताई। देखिए सिक्सटीन दोनों ही अच्छे हैं। देखिए अच्छा और बुरा जैसा कुछ होता नहीं है। अगर आप मुझसे पूछेंगे sir S B I P O अच्छा है या फिर I B P S P O अच्छा है, तो इसका क्या जवाब मिलेगा आपको? भाई दोनों में अपना अपना डिफरेंस है। SBI PO का जो डिफिकल्टी लेवल है वो I B P S P O से थोड़ा सा ऊपर होता है, तो वहाँ पे जो आपको पर्क्स मिलेंगे, अलाउंसेस मिलेंगे, सैलरी मिलेगी, सब कुछ मिलेगा, उसकी कंपैरिजन में थोड़ा ज़्यादा होगा। तो अगर आप हमेशा अच्छे के लिए जा रहे हैं तो ठीक है, SBI PO जाइए, बट ऐसा तो है नहीं कि आप, आप I B P S P O का SBI क्लर्क का फॉर्म नहीं भरेंगे। तो instead of thinking in this direction कि भैया कौन सा अच्छा है कौन सा बुरा है, हम क्या चीज़ कर सकते हैं, हम फोकस कर सकते हैं अपनी तैयारी पे। जितनी तैयारी हम कर सकते हैं, जिस एग्जाम के लिए तैयारी कर सकते हैं वो करिए। एंड रिजल्ट जो भी होगा डेफिनेटली हम उसे एक्सेप्ट करेंगे। ऐसा तो है नहीं कि आप I B P S P O का फॉर्म नहीं भरेंगे। तो अगर SBI CBO और SBI क्लरिकल की बात की जाए तो दोनों ही अच्छे हैं, दोनों के लिए आप अपीयर हुई है।
या तो फिर ऐसी सिचुएशन आए कि भाई आपके हाथ में दोनों के कॉल लेटर है, एक में sbi क्लरिकल का, एक में sbi cbo का, तब इस पॉइंट को डिस्कस करने का पॉइंट बनता है कि अब मेरे पास दो ऑप्शन है, अब बताइए सर कि मैं कहाँ जाऊँ, ठीक है। अदरवाइज अभी हमारी तैयारी वाला फेस है तो हम फोकस करते हैं तैयारी पे, ठीक है। अभिजीत, फीस देखिए बताई थी क्लोज टू ट्वेंटी टू हंड्रेड है, आपको पेज पे ज़्यादा दिखेगी बट आप कोड यूज़ कर लीजिएगा वाई फाइव थ्री सेवन, सो बाईस सौ समथिंग के अराउंड आपको पड़ जाएगा। छः मंथ की वैलिडिटी रहेगी, सारे सब्जेक्ट्स आपको बेहतरीन तरीके से कवर करवाए जाएंगे। ज़ीरो से बिल्कुल गगन, देखिए आप खुद देखिए, आज मैंने भी ऐसी एक चीज़ नहीं पढ़ाई। आज की अगर इस क्लास को कोई ऐसा स्टूडेंट देख रहा होगा जिसने एक साल से तैयारी कर रखी है, उसे तो सब कुछ आएगा ही समझ में। जो आज सबसे पहले लेट सपोज कि आज ही किसी ने उसको बताया कि बैंकिंग एग्जाम्स की तैयारी करो, आज ही उसने यूट्यूब चैनल खोला और आज ही उसने ये सेशन पहली बार देखा रीजनिंग का, तो उसको भी उतना ही समझ में आया होगा। ऐसी मैंने कोई चीज़ नहीं बताई जो एकदम आपके सर के ऊपर से गई होगी। अल्फ़ाबेटिकल सीरीज़ है, उसमें कुछ नई चीज़ें ज़रूर बताइए क्योंकि अभी तक हमारे काम की थी नहीं, बचपन में पढ़ा था वो छूट गया, लेकिन यहाँ पे उसका यूज़ है एक अलग तरीके से, तो उस अलग तरीके से समझने के लिए कुछ चीज़ें हमने डिस्कस कर ली, कुछ अभी करेंगे, उसके बाद क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। Morning Manisha, very good morning. नहीं बिल्कुल नहीं मनदीप, पंजाब से नहीं है, I am from Rajasthan, Jaipur. चलिए ठीक है, अपोजिट पेयर्स याद करना शुरू करें। तो ए और जेड तो अपोजिट होते ही होते हैं, लेकिन बी और वाई जो अपोजिट होता है इसके लिए कोई वर्ड है आपको पता होगा। बी और वाई को कैसे याद कर लें कि भाई बी वाई के अपोजिट है, एक बार याद करेंगे दोबारा कभी उसको याद नहीं रखेंगे, हमेशा वो परमानेंटली याद हो जाना चाहिए। तो उसके लिए एक वर्ड है बॉय, बी ओ वाई, ठीक है। तो बी देखिए और वाई देखिए, बी वाई अपोजिट हो गया। चलिए good to know Manisha, very good. Class start हो चुकी है गगन, इस कोर्स की, इस पूरे कोर्स की आज की, आज से स्टार्ट हो रहा है, और उसमें भी सबसे पहली क्लास रीजनिंग की हो रही है, ये वाली। इसके बाद और क्लासेस आपको मिलेंगी आज। तो ठीक है, बी वाई कैसे अपोजिट है, बॉय। सी और एक्स कैसे अपोजिट है, क्रैक्स, वो छोटे चिप्स जैसे आते हैं, आपने खाए होंगे क्रैक्स, ठीक है। ड्यू, अब आपने चिप्स खाए हैं तो साथ में कोल्ड ड्रिंक तो पी होगी, तो माउंटेन ड्यू। डी अपोजिट है किसके, डब्ल्यू के, याद हो रहा है? डी किसके अपोजिट है, डब्ल्यू के, माउंटेन ड्यू, ठीक है, डी के। और अगला पेयर देखिए E, E V, electro voting machine, EVM होती है, ईवीएम, ईवीएम मशीन, वोट्स आपने दिए होंगे। कोरेक्स से भी आप याद कर सकते हैं, और भी बहुत सारे वर्ड्स हो सकते हैं, ठीक है। एक, एक अपोजिट पेयर को याद करने के एक से ज्यादा भी हो सकते हैं, ठीक है। हेलो अंजलि, पूछिए पवन कुमार, क्या डाउट है आपका?
ठीक है, तो ईवी, ईवीएम मशीन हो गया। एफ यू फुकरे मूवी, हो सकता है आप में से किसी ने देखी हो, तो एफ यू फुकरे मूवी, अगर नहीं देखी तो अच्छी बात है, आपका टाइम बच गया। एक है जीटी, जीटी कैसे याद करें, जीएसटी या फिर जीटी रोड, ठीक है, जीएसटी, जीएसटी से याद कर लो। एचएस, एचएस का हिज या फिर हाई स्कूल कर लो, हाई स्कूल, एचएस मतलब हाई स्कूल या फिर हिज कर लो। चलिए thank you so much Deepanshu, ठीक है, हिज कर लो, हाई स्कूल कर लो। आईआर क्या है, इंडियन रेलवेज, आईआर मतलब Indian railways. J Q, Jack and queen, गुल्ला और बेगम, सब जानते होंगे इनको, पत्ते खेले ही होंगे सबने, कोई अभी भी खेलता ही होगा। J and Q, so it will be Jack and queen, it will be Jack and queen, तो जे अपोजिट टू क्यू हो गया। उसके बाद के पी, के पी बताएगा कोई, के पी कैसे याद करें कि के अपोजिट है पी के या तो पी अपोजिट है की के। P K movie, very good morning, good morning सभी को। राइट, सो पी के मूवी, ठीक है, पी के मूवी तो सबने देखी है, और दिवाली पे आपने कुर्ता पजामा भी पहना होगा या फिर ऐसे किसी फॉर्मल फंक्शन पे, तो ऐसे भी याद कर सकते हैं, जिससे भी आपको याद रह जाए, पीके मूवी से रह जाए या फिर कुर्ता पजामा से रह जाए, हमें बस याद करने से मतलब है कि पी अपोजिट है के के, के पी, पी के, ठीक है। एल ओ लोटो एक ब्रांड है, एल ओ लोटो, ठीक है। एम अपोजिट टू एन, इसको याद करने की जरूरत नहीं है, जैसे हमने ए और जेड को याद नहीं किया फर्स्ट और लास्ट, वैसे ही एम और एन फर्स्ट और लास्ट मतलब दोनों, अ, एक्सट्रीम एंड पे, लेकिन फिर भी अगर याद करना हो तो कोई वर्ड है। चलिए बहुत अच्छ-, देखिए दीपांशु, काफ़ी अच्छी चीज़ है कि अभी आप केवल इलेवेंथ में हैं और S B I P O target कर रहे हैं, अभी आपके पास काफ़ी समय है, तो इस समय का सदुपयोग करिए। एकदम राइट प्लेटफॉर्म पे एंड राइट टाइम पे आपको गाइडेंस मिल चुकी है, अगर जिसने भी दी है या फिर आपका खुद का ये ड्रीम है तो बहुत अच्छी बात है। जितना टाइम होता है हमारे पास उतनी ज़्यादा हमारे पास चांस है कि हम अच्छे तरीके से तैयारी कर पाएँ। लेकिन क्या होता है, जैसे अभी आप इलेवेंथ में, फिर ट्वेल्थ अगले साल, ठीक है, फिर तीन साल मिनिमम ग्रेजुएशन के लिए लो, चार साल, तो चार साल तक इसकी कंटिन्यू तैयारी करना वो थोड़ा सा मतलब हो सकता है ना, हो पाए नहीं हो पाए, बीच में आप छोड़ दें। तो मैं बस यही करूँगा, अगर आपने सोच लिया है तो चाहे चार साल हो चाहे पाँच साल हो, आपको पूरे इस ड्यूरेशन में मन लगा के मेहनत करनी है। जैसे ही आप एलिजिबल हो जाते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन वाइज, पहली बार में ही आपका सिलेक्शन गारंटीड है, अगर आपने इन तीन चार सालों में मन लगाकर मेहनत करी है तो। एम एन की ज़रूरत है नहीं, बट फिर भी एक नाम लिख देते हैं ताकि आपको याद रहे, नरेंद्र मोदी।
कभी नहीं भूलेंगे। एन एम, अगर आप भूलना भी चाहेंगे तो ये भूलने नहीं देंगे। नरेंद्र मोदी एन एम, ठीक है, तो M opposite to N. Paid course की डिटेल वेबसाइट पे मिल जाएगी गगन, SBI CBO आप टाइप करेंगे वहीं पे मिल जाएंगी। आज से स्टार्ट हो रही है। बाकी अभी आप वेट करिए, सेशन जब एंड होगा तो मैं यहीं पे आपको दोबारा से ओपन करके दिखा दूंगा, ठीक है। अड्डा स्टोर पे कैसे आपको जाना है, ये सारी चीज़ें सेशन के एंड के लिए रखते हैं। अभी एक बार फोकस कर लेते हैं इसी पे, ठीक है। तो मनीषा, जैसे ही सेशन एंड होगा वैसे ही आपको एक पॉपअप आएगा, हैंडआउट में मैं इसको अपलोड कर दूंगा, तो आप वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा पीपीटी, ठीक है। और कोई डाउट? चलिए आगे बढ़े। तो ये आपने पूरा देख लिया। प्लेस वैल्यू कैसे याद करनी है हमें समझ में आ गया, अपोजिट पेयर्स कैसे याद करने, किन वर्ड से, ये भी हमें याद हो गया, ठीक है। एक चीज क्लियर है, इस पे बेस्ड अब कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं उनको देख लेते हैं एक बार, ठीक है। अब अल्फाबेट टेस्ट में काफी अलग-अलग तरीके के क्वेश्चंस आते हैं, उनमें से एक आपकी स्क्रीन पर है। देखिए यहाँ पे आपको क्या है, पैटर्न को पिक करना है, ठीक है। पैटर्न को पिक करिए, क्या चीज रिपीट हो रही है उसे पिक करिए, उसके बाद क्या आएगा उसे पिक करिए। जैसे कि very good Gaurav Pandey, already answer आ चुका है फ्रॉम गौरव पांडे, बाकी लोग आंसर करिए। ए बी सी, देखिए किस तरीके से सॉल्व किया जाए। A B C P Q R, A B C D P Q R S, A B C D E P Q R S T. Pattern दिख रहा है, रिपीटेशन दिख रही है, क्या चीज रिपीट हो रहा है, क्या पैटर्न बार बार यूज हो रहा है। सो, यहाँ पे दो साइमल्टेनियसली सीरीज चली, एक ए बी सी और एक पी क्यू आर। तो हर बार एक एक अल्फाबेट इंक्रीज हो रहा है। ए बी सी के बाद ए बी सी डी हो गया, पी क्यू आर एस हो गया, फिर ए बी सी डी ई हो गया, P Q R S T हो जाएगा। सो, आपसे पूछा गया था वहां पे क्या अल्फाबेट आएगा, answer will be T. Very good Ankur Saini, good. अब सेम चीज, सेम टाइप ऑफ क्वेश्चन मैं आपको नंबर्स दे के भी पूछ सकता हूं, जैसे कि ये रहा आपकी स्क्रीन पे, ये लीजिए। चलिए इधर ही आ जाते हैं। तो फिर से यहाँ पे कुछ नंबर्स गिवन है, एक सीरीज काइंड ऑफ है। यहाँ पे आपको क्या चीज रिपीट हो रही है, किस तरीके से रिपीट हो रही है और अगला नंबर क्या आएगा।
सेवन आएगा। यहाँ पे क्या सीरीज पिक करी आपने, देखिए one two three, one two three four, one two three four five, one से लेके सिक्स, वन से लेके सेवन, देखना। That's right Ankur, Gaurav, Pawan Kumar, very good. अगला देखिए, देखिए आ, वैसे ये जो कोर्स है इट इज बाइलिंगुअल, बाइलिंगुअल होगा तो क्वेश्चंस भी आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों में मिलेंगे। लेकिन आज की जो ये क्लास है, आज के जो क्वेश्चन है, इनमें कुछ ऐसी लैंग्वेज है नहीं, एक एक दो दो लाइन के सेंटेंस के क्वेश्चन है, इसलिए मैं केवल इंग्लिश में लेके आया। बट अगर आप लोग कहेंगे, अगर आपकी डिमांड होगी कि सर हमको इंग्लिश में नहीं हिंदी में भी चाहिए, तो कल से सारी चीज़ें मैं हिंदी में भी ले आऊँगा। बाकी बहुत ही आसान नॉर्मल सी इंग्लिश है, इतनी आपको आनी चाहिए। कोई भी डाउट होता है तो आप पूछ लीजिएगा, ठीक है। सी दीपांशु, ये भी एक बहुत मतलब होता है ना कि सही टाइम पे अगर आपको सही गाइडेंस मिल जाए, सही टाइम पे सही गाइडेंस मिल जाए, तो उसके अलग ही बेनिफिट आपको मिलता है। तो मैं समझ सकता हूँ दीपांशु आपको अभी समझ नहीं आ रहा होगा, मतलब होता है ना हम एक चीज़ सोच लेते हैं कि हमें ये चीज़ करनी है, बट फिर हमें पता नहीं होता कि स्टार्ट कहाँ से करें। तो अगर आप वाकई में डेडिकेटेडली बैंकिंग एग्जाम्स की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो बेसिक से आपको पढ़ना होगा, ठीक है। हर सब्जेक्ट बेसिक से पढ़ना होगा, पहले कंसेप्ट पे फोकस करना होगा, उसके बाद practice, practice and only practice ही करनी है आपको, अच्छे खासे नंबर ऑफ मॉक टेस्ट देने, ठीक है। तो अभी आप क्योंकि इलेवेंथ क्लास में है तो आपके पास सफिशिएंट टाइम है, एंड स्टार्ट करने के लिए this course will be a best course, ठीक है। क्योंकि ऐसा नहीं है कि इस कोर्स में हम जो पढ़ेंगे वो कहीं काम ही नहीं आएगा इस एग्जाम के अलावा, नहीं, जो हम यहाँ पढ़ेंगे वो आगे भी जो एग्जामिनेशंस होंगे उनमें भी इक्वली काम आएगा। हाँ, लेवल ऑफ क्वेश्चंस थोड़ा सा ऊपर नीचे होगा, वो वेरी करेगा, ठीक है। यहाँ पे क्या पूछ रहा था, अगर ये जो वर्ड गिवन है क्वालिटी, इसको मैं अरेंज कर दूं alphabetically from left to right, तो वर्ड क्या गिवन है quality, Q U A, left to right arrange करना है। तो हमेशा ध्यान रखना कि this will be my left end, ये मेरा लेफ्ट है और ये मेरा राइट हैंड है। तो इनको अल्फाबेटिकली अरेंज करना है from left to right. Alphabetically arrange करना है मतलब जो अल्फाबेटिकल सीरीज में पहले आ रहा है उसको पहले लिखो, बाद में बाद में बाद में, उस तरीके से लेफ्ट टू राइट। तो सबसे पहले यहाँ पे ए आ जाएगा, then B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U Y. वो तो कर दिया, लेकिन पूछा क्या था, पोजीशन कितने अल्फाबेट्स की विल रिमेन अनचेंज्ड। अनचेंज मतलब सेम पोजीशन पे रहेगा। तो यहाँ पे आप देखिए इसकी चेंज हो गई, क्यू की जगह ए, चेंज हो गया, चेंज हो गया, चेंज, केवल वाई जो है अपनी पोजीशन पर है। So answer will be one, answer will be one. केवल एक अल्फाबेट ऐसा है जिसकी पोजीशन चेंज नहीं होगी। आ गया सबका वन, गौरव, मनीषा, अंकुर, सैनी, गुड। आगे देखिए, सेम क्वेश्चन है इस बार, टी ओ एम टोमेटोज, ये टोमेटोज हैं, ठीक है, ओ लगा लेना वहां पे, टी ओ ई एस है, T O M A T O E S. चलिए इसका आंसर बताइए। एंड uh, जितने भी लोग वाईटी पे देख रहे हैं, अभी भी आप लोगों ने सेशन को शेयर और लाइक नहीं किया है तो एक बार फटाफट से शेयर और लाइक कर दीजिए। एंड uh, बाकी <clears throat> जो डिटेल्स वगैरह हैं थोड़ा सा वेट करिए, towards the end of session 15-20 minute के बाद डिटेल में आपसे और डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए पहले आप लोग इसका आंसर बताइए, पहले आप लोग बताइए, फिर इसको सॉल्यूशन देखते हैं। वन, देखिए स्पेशली अगर मैं रीजनिंग सेक्शन की बात करूं, स्पेशली रीजनिंग सेक्शन की बात करूं, बाकियों पे भी एप्लीकेबल है। अगर आप चाहते हैं कि आपके अच्छे खासे नंबर्स आए, देखिए तैयारी तो हम करेंगे ही करेंगे, लेकिन उस तैयारी का कोई फायदा नहीं है कि जब हम एक्चुअल एग्जाम में उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर पा रहे हैं। इम्प्लीमेंट करने के लिए हमें दो चीज़ें प्रैक्टिस करनी है हमेशा, कि जब भी आप क्वेश्चन रीड कर रहे हैं, क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, चाहे यहाँ पे करिए, चाहे मॉक टेस्ट दीजिए, चाहे कहीं पर भी, तो आपका हंड्रेड परसेंट फोकस होना चाहिए। अगर थोड़ा सा भी आपका फोकस इधर उधर हुआ तो आपका सिलेक्शन भी थोड़ा बहुत नहीं, बहुत ज़्यादा इधर उधर हो जाएगा। ऐसा बहुत स्टूडेंट्स के साथ होता है। मॉक टेस्ट में बहुत अच्छे नंबर्स आते हैं, यूट्यूब क्लासेस पे बहुत अच्छे रिस्पॉन्सेज होते हैं बच्चों के, सही रिस्पॉन्सेज बहुत जल्दी भी आते हैं, स्पीड भी है, एक्यूरेसी भी है। बट जब टाइम आया एग्जाम देने का, जब एक्चुअल एग्जाम देने गए, वहाँ पे उतने फोकस होके वो एग्जाम नहीं दे पाए, रीज़न कुछ भी हो, सिलेक्शन नहीं हुआ। तो वो जो साल भर मेहनत करी उसका क्या फ़ायदा है जब उसको आप इम्प्लीमेंट नहीं कर पा रहे उस असली दिन, एक्चुअल दिन जब आपका एग्जामिनेशन है। तो फोकस मेंटेन रखिए क्लास में। इसकी अगर हम जो भी एक बात और जो सच है वो यही है, जब भी आप कोर्स में पढ़ते हैं या फिर वाईटी पे पढ़ते हैं, जिस तरीके से आप पढ़ते हैं, जो आदत आप यहाँ डेवलप करते हैं, या तो आप सीरियस होकर सेशंस अटेंड करेंगे या फिर कैजुअली करेंगे, वही चीज़ आपको पता नहीं होती, वो बिल्ड होती जाती है, आपकी आदत बनती जाती है। फिर जब आप एग्जाम देते हैं तो वही आदत वहाँ पे भी जाती है, और फिर वही है, आता सब कुछ है लेकिन क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहे एग्जाम में। यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे थोड़ा सा मैंने ट्विस्ट किया था इस क्वेश्चन को कि कितने अल्फाबेट रिमेन अनचेंज्ड जब मैं इनको रीअरेंज करूंगा फ्रॉम राइट टू लेफ्ट, ठीक है। अगर आपने ध्यान से पढ़ा है राइट टू लेफ्ट तो, तो आपने सही सॉल्व किया होगा, अदरवाइज पिछले क्वेश्चन में, पिछले क्वेश्चन में क्या था, लेफ्ट टू राइट था, अगर आपने इसको भी लेफ्ट टू राइट कर दिया तो ये क्वेश्चन आपका गलत हुआ होगा। अब मुझे राइट टू लेफ्ट करना है अल्फाबेटिकल ऑर्डर में, तो यहां पे पहले ए आएगा, ठीक है, then B C D E, F G H I J K L M M N O, ठीक है, P Q R S T. तो जिनका वन आ रहा था गलत हो गया ना, जिनका वन आ रहा था हो गया गलत। क्यों गलत हो गया? क्योंकि आपने क्वेश्चन ढंग से नहीं पढ़ा। अब ऐसा नहीं है कि आपको क्वेश्चन आते नहीं थे, क्वेश्चन आपको आते थे। ये हो गया टी, ये हो गया ई। क्वेश्चन आपको आते थे लेकिन आपने पढ़ा ही गलत। जब गलत पढ़ेंगे तो गलत आंसर करेंगे। क्या ये बात क्लियर है? आप लोगों ने क्या सॉल्व किया है? आप लोगों ने सॉल्व किया है इसका just opposite, A E M O O S T T. हो सकता है कई बार ये भी हो सकता है कि हम गलत सॉल्व कर रहे हैं लेकिन फिर भी आंसर सही आ जाए। हो जाता है कई कई बार हमने गलत सॉल्व किया है लेकिन फिर भी सही आंसर आ रहा है। लेकिन इसका मतलब यही नहीं कि आपने सही सॉल्व किया है। मेन चीज़ ये है कि अपनी गलती को पह... हाँ वही वही चीज़ मैं कह रहा हूँ अंकुर से नहीं। इस क्वेश्चन में ऐसा हो रहा है कि दो जो आप गलत सॉल्व करें वो सही हो रहा है, लेकिन क्या ये ज़रूरी हर क्वेश्चन में होगा? नहीं है ना। तो इस उससे ज़्यादा ज़रूरी क्या है, अपनी गलती को पहचानिए कि आपने क्वेश्चन अच्छे से रीड नहीं किया। ये बोलना कि सर आंसर तो दोनों में सेम ही आ रहा है, उससे क्या फ़र्क पड़ता है? इससे अच्छा ये बोलिए कि हाँ सर हमने गलती कर दी, हमने पढ़ा नहीं, हमने गलत सॉल्व किया है, आंसर सही आ रहा है सेम आ रहा है, वो अलग बात है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं। यहाँ पे कुछ नहीं है, alphabetical order from left to right है बैंकिंग, तो ये ए हो जाएगा, ये बी हो जाएगा, C D E F G H I J K L M N, यही होगा। तो यहाँ पे भी क्या पूछा था, अनचेंज्ड, तो ये change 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 change, केवल एन जो है that will be unchanged, answer will be one, answer will be one. हाँ, आ, किसका डाउट है? विशाली कर्माकर, या आई होप आपको अब क्लियर हो गया होगा। सबका आंसर, आंसर बताइए, आंसर नहीं आ रहे, आंसर आंसर एक आ रहा है अंजलि, चलिए गुड, आगे बढ़े, कोई डाउट नहीं है तो। केवल एक अल्फाबेट है जो अनचेंज्ड रहेगा।
अब देखिए अल्फाबेट टेस्ट पे बेस्ड सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक ये है, हर प्रीलिम्स में, चाहे वो किसी का भी एग्जामिनेशन हो, SBI CBO हो, पीओ हो, क्लर्क हो, आरआरबी एग्जामिनेशन हो, कुछ भी हो, एक क्वेश्चन प्रीलिम्स में एग्जामिनर आपसे पूछेगा ही पूछेगा। कौन सा? पेयर फाइंडिंग का। तो अब ये कैसे सॉल्व करते हैं डिटेल में देखेंगे। पहला क्वेश्चन है इस टाइप का, बट पहले देख लेते हैं कि कितने लोग इसको आंसर कर पाते हैं, ठीक है। तो जिनको ऑलरेडी आता है, जिनको पता है कि ये क्या क्वेश्चन है, किस तरीके से सॉल्व करना है, एक बार ट्राई करिए और बताइए। Pair finding both in forward and in backward direction. Anyone with the answer? किसी का भी नहीं आया? क्वेश्चन जाना पहचाना है फिर नया है सबके लिए? पेयर फाइंडिंग क्वेश्चन को पढ़ लो एक बार। देखिए कितने ऐसे पेयर्स हैं इस वर्ड में, नेवरथलेस में, उन पेयर के बीच में उतने ही लेटर्स होने चाहिए जितने इस वर्ड में हैं, जितने अल्फाबेटिकल सीरीज में होते हैं उतने ही इसमें होने चाहिए। ऐसे पेयर्स को आपको ढूंढ के निकालना है। अब कैसे ढूंढ के निकालना है चलिए देख लेते हैं। वर्ड कौन सा गिवन है? नेवरथलेस। स्पेलिंग सही लिखना। तीन पेयर है Pawan Kumar, very good. N E V E R T H N E S S. अब देखिए आपको क्या करना है, दोनों डायरेक्शन फॉरवर्ड रिवर्स एक में सीख लेते हैं पहले। ये फॉरवर्ड डायरेक्शन हो गई, इस तरफ बढ़ रहे हैं, ठीक है, ये फॉरवर्ड डायरेक्शन है। दो पेयर्स, देखिए अब आपके आंसर्स गलत गलत आ रहे हैं ना। Anjali Sai Krishna is saying two, Pawan यहाँ पे बोल रहे हैं तीन। देखते हैं आपको क्या करना है, एक एक अल्फाबेट पकड़ना है और आगे अल्फाबेटिकल सीरीज बोलनी शुरू करनी है जब तक वो अल्फाबेट मिल नहीं जाता। कैसे? कभी भी नहीं किया अंकुर, चलिए अब कर लेते हैं। देखिए एन को उठाइए, एन के बाद क्या आता है? ओ आता है, तो एन के बाद O P Q R S T A बोलते जाइए, आगे बढ़ते जाइए एक एक स्टेप। एन के बाद एल एम एम, एन के बाद O P Q R, R आ गया, एन से आर एक पेयर बन गया, एक पेयर L M N N O P Q R, एक पेयर बन गया एन और आर। अब आप पूछेंगे सर ये एन और आर पेयर बन गया, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि एन और आर के बीच में अल्फाबेटिकल सीरीज देखिए क्या होती है, M N O P Q R. तो अल्फाबेटिकल सीरीज में एन और आर के बीच में कितने अल्फाबेट हैं? तीन। और यहाँ पर कितने दिख रहे हैं? ई वी ई, तीन। तो बस वो पेयर हो गया। यही तो पूछा गया है कि ऐसे पेयर ढूंढ के बताइए जिनके बीच उतने ही नंबर ऑफ अल्फाबेट होने चाहिए इस वर्ड में जितने अल्फाबेटिकल सीरीज में। अब आपको समझ में अंकुर सैनी। और यहाँ देख लेते हैं अगर कोई डाउट है तो। हाँ आगे ढूंढते हैं साई कृष्णा, और कौन कौन से पेयर से ढूंढते हैं ढूंढते हैं ढूंढते हैं। पहले इसे देखिए एक बार, एन और आर कैसे एक पेयर बन गया, समझ में आ गया। और आगे देखते हैं, R S T U V W नहीं है। अब ई से देखिए, ई के बाद F G H I J K L M N नहीं है। वी से देखिए, वी के बाद डब्ल्यू एक्स वाई जेड नहीं होगा। ई देखिए, ई एफ जी एच, तो ई से एच भी हो गया एक पेयर। समझ में आ रहा है ई से एच कैसे हुआ? ई एफ जी एच, तो अल्फाबेटिकल सीरीज में दो अल्फाबेट होते हैं, यहाँ पर भी दो अल्फाबेट होते हैं, तो ई और एच भी पेयर हो गया। एच आई नहीं है। आर देखिए, R S T U V नहीं है, टी यू वी डब्ल्यू नहीं है, H I J K N O, forward में केवल दो ही है। <clears throat> There will be only two pairs in forward direction, ठीक है, only two pairs in the forward direction. लेकिन अभी क्वेश्चन कंप्लीट नहीं हुआ है, अभी हमको रिवर्स में भी देखना है। रिवर्स में देखते हैं। अब आपको वही काम जो हम अभी कर रहे थे रिवर्स में भी चेक करना है, एक एक अल्फाबेट से। पहले एस से देखिए, एस के बाद क्या आता है, S T U V W X Y Z. जब भी आप जाएंगे हमेशा ए से जेड ही जाएंगे, उसके बाद दोबारा से जेड से ए नहीं आएंगे, ठीक है। इस एस को देखिए, एस के बाद T U V W X Y Z कुछ नहीं है, E F G H I J K L M नहीं है, N O P Q R S T U नहीं है, H I J K L M N, H से लेके एन, एच के बाद देखिए, एच के बाद I J K L M N, तो एच एन, रिवर्स में एक पेयर मिल गया। आप लोग तो बोल रहे थे दो ही है, आप लोग कह रहे थे दो ही है, तीन तो हो गए। That means पवन का आंसर सही था। और ढूंढ-, ढूंढते, टी यू वी डब्ल्यू नहीं है, R S T E F G, ठीक है। आंसर is दो फॉरवर्ड में एक रिवर्स में, आंसर will be three. क्या ये बात क्लियर है? किस किस को समझ में नहीं आया ये बताइए।
आ गया। और प्रैक्टिस कर, देखिए ये तो एक मेथड था, मेथड नंबर वन था, जिसमें जब हम अल्फाबेटिकली ढूंढ रहे हैं तो एक चीज हमेशा आपको याद रखना है, केवल हमेशा ए से जेड तक ही जाना है, जेड से दोबारा ए पे मत आ जाना। जब ऐसे जैसे मैं भी बोल रहा था कि पी के बाद Q R S T, W के बाद एक्स वाई जेड, तो जेड तक ही जाना मैक्सिमम, जेड से वापस से नहीं घूमना है। इसके पीछे रीजन क्या है अब वो देखिए। ये आपका हो गया मेथड नंबर वन। अब इसका मेथड नंबर टू क्या है वो भी देख लीजिए। फिर दोनों में से जो आपको आसान लगे उसको फॉलो कर लेना, ठीक है, कोई कंपल्शन नहीं है। एच और एन। मेथड नंबर टू क्या कहता है कि जो भी वर्ड आपको गिवन है उसमें जो भी अल्फाबेट्स हैं उनको आप रिप्लेस कर दो, किससे, उसकी प्लेस वैल्यू से। जैसे कि चलिए थोड़ा बैठ के लिखना पड़ेगा। एन की प्लेस वैल्यू क्या होती है, थर्टीन, फोर्टीन, ई इज फाइव, ठीक है, टी यू वी, टी होता है twenty, twenty one, twenty two, E is five, Q queen seventeen, R तो ये एटीन हो जाएगा, T twenty, H eight, M fourteen, E five, P Q, R के बाद एस, तो ये नाइनटीन, नाइनटीन, ठीक है। तो सारे अल्फाबेट्स को हम किससे रिप्लेस कर देंगे, उसकी प्लेस वैल्यू से। प्लेस वैल्यू से रिप्लेस कर दिया। अब ये जो वर्ड है ये हमारे किसी काम का नहीं है, इसको रिप्लेस कर दिया है नंबर्स ने। अब आपको नंबर्स में ढूंढना है। जैसे हम अल्फाबेटिकल सीरीज में एक एक पकड़ के आगे मूव कर रहे थे, ये इस क्लास स्टार्ट हुई थी दस बजे। मयूर, चलिए मयूर आपका डाउट क्लियर हो गया, प्लेस वैल्यू आ गई, लीजिए। तो अब जो हम अभी काम कर रहे थे अभी भी वही करना है, आगे बढ़ना है एक एक स्टेप। कैसे बढ़ेंगे देखिए, यहाँ पे फोर्टीन है, फोर्टीन के बाद क्या आता है फिफ्टीन, तो आगे बोलते जाइए, एक एक स्टेप बढ़ते जाइए जब तक वो नंबर मिल नहीं जाता है। देखिए फोर्टीन के बाद फिफ्टीन, बट यहाँ तो फाइव है, आगे बढ़िए फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन, एटीन मिल गया तो एक पेयर ये हो गया। तो अगर आप देखेंगे तो हम काम तो वही कर रहे हैं, पहले हम अल्फ़ाबेट में खेल रहे थे, अभी हम नंबर्स में खेल रहे हैं, दोनों में डिफरेंस क्या है, कुछ भी नहीं है। फिर भी स्टूडेंट्स को लगता है कि सर नंबर से क्यों नहीं बता रहे आप, तो नंबर से बता दिया। बाकी मेरी हमेशा से स्टार्टिंग से प्रैक्टिस किसकी रही है, अल्फ़ाबेटिकल सीरीज से बोलने की, जो पहला मेथड था उसी में मैं कम टाइम में सॉल्व कर लेता हूँ। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है आपकी प्रैक्टिस किस मेथड की ज़्यादा है, उसको आप फॉलो करिए। और चेक करें, तीन पेड़ थे तो यहाँ पर भी तीन होंगे। पाँच को देखिए, छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह कुछ भी नहीं है, बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस तक ही जाएंगे, पाँच छः सात आठ, एक ही हो गया पाँच से आठ, ठीक है, आगे कोई मिलेगा नहीं पेड़। फिर आपका क्या था, एच और एन, ये देखिए आठ के बीस इक्कीस बाईस तेईस, एच और एन, तेरह बारह ग्यारह आठ से नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, एक ही आपका आठ से फोर्टीन हो जाएगा। तो आंसर तो डेफिनेटली सेम ही आना था, उसमें कोई सरप्राइज वाली चीज़ नहीं है, ठीक है, लेकिन अप्रोच दोनों अलग अलग है। अब मैं ये मानता हूँ, क्योंकि मेरी प्रैक्टिस मेथड वन की ज़्यादा है, तो मैं ये सोचता हूँ कि उन अल्फ़ाबेट्स को इसमें रिप्लेस करने में टाइम वेस्ट क्यों करना है, आप डायरेक्टली कर लो। तो एक लॉजिक हम समझ लेते हैं, जब आप अल्फ़ाबेटिकली सॉल्व करते हैं तो ए से जेड क्यों जाना है, जेड से दोबारा ए पे क्यों नहीं आना है, क्यों? जब मैं यहाँ पे आप सॉल्व करेंगे, ये बाईस है, लेट सपोज ये बाईस है, तो बाईस के बाद आप क्या ढूंढेंगे, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, क्या आप सत्ताईस और अट्ठाईस भी ढूंढेंगे? सत्ताईस अट्ठाईस ढूंढेंगे? नहीं ढूंढेंगे ना, सत्ताईस तो प्लेस वैल्यू होती नहीं है किसी की। इस रीजन से केवल मैं छब्बीस तक ही काउंट करूंगा, क्योंकि लास्ट अल्फाबेट छब्बीस ही है। तो फॉर the same reason यहां पर भी मैं ए से जेड ही जाऊंगा, जेड से दोबारा ए पे आने की जरूरत नहीं है, क्वेश्चन गलत हो जाएगा। आ, नहीं नहीं, ये एज आरबीआई ग्रेड भी कवर नहीं करेगा सिमरन। आरबीआई ग्रेड भी एक totally different level of examination है, तो उसके लिए जो चीज़ें हैं, कोर्स हैं, कंटेंट हैं, क्वेश्चन है, वो भी अलग है। कई बार कई बार ऐसा होता है मनीषा, यू आर राइट, कि जैसे मैंने यहाँ पे आपको वर्ड दिए तो एग्जामिनर आपको वर्ड नहीं देगा, वो सीधे नंबर दे देता है। तो जब नंबर <clears throat> डायरेक्टली दे दिए तो उनको हम अल्फाबेट में कन्वर्ट थोड़ी ना करेंगे, जब नंबर ही दिए तो उसको वैसे ही सॉल्व कर देंगे। तो नंबर से सॉल्व करना तो हमने सीख ही लिया, ठीक है। चलिए अब ये क्वेश्चन आपको करना है और कोशिश करनी है कि सही करें, ठीक है। सेम क्वेश्चन है, आपको नंबर में कन्वर्ट करना है, नंबर में कन्वर्ट कर लो, मुझे आंसर से मतलब है, सही आंसर आए और जल्दी आए, फर्स्ट एंड फास्ट। शेड्यूल, पूरा शेड्यूल, बस थोड़ी सी देर रुक जाइए, पूरा शेड्यूल चैनल पे एक बार मैं आपको ओपन करके दिखा दूंगा। और जो क्लासेस, अगर आप क्लासेस का टाइमिंग जैसे पूछ रहे हैं तो ये आपकी फिक्स है, ठीक है, दस से ग्यारह रीजनिंग होगी आपकी, और जैसे जैसे आज क्लासेस होती जाएंगी वही उनके फिक्स स्लॉट्स रहेंगे for the upcoming days also, ठीक है अंकुर। चलिए आप लोग ट्राई करिए, साइमल्टेनियसली ट्राई करते हैं। वर्ड इज डेंजरस, मिले किसी को पेयर्स? ये आईबीपीएस ए एफ ओ को कवर करेगा ना?
A F O, वहाँ पे तो थोड़ी अलग कहानी है ना। स्टार्ट करें डी से, देखिए मतलब फॉरवर्ड में स्टार्ट करें। देखिए D E F G, D और जी हो गया, जी एच आई जे कुछ भी नहीं है, ए के बाद B C D E F G H, N O P Q R S नहीं होगा, E F G R S T U R S T U, ठीक है। फॉरवर्ड में तो एक मिल गया डी जी, और कुछ मिला फॉरवर्ड में? फॉरवर्ड में कुछ और मिला किसी को? रिवर्स में चेक करें, S S T U V W X Y Z नहीं होगा, U V W O P Q R S T U R S T U E F G H G H I N O P, ठीक है। Answer will be one, forward में डी जी। बताइए मनीषा कुमावत, पवन कुमार वन, यहाँ पे आए किसी का आंसर? साई कृष्णा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, रीजनिंग, इसका तो आपको सही आंसर निकालना ही है हर हालत में। R E A S O N I N G, बताइए इसमें कितने पेयर्स हैं? आ, नहीं Pankaj, S S C C G L totally different thing, आप कंफ्यूज हो रहे हैं, दो अलग अलग चीजें हैं ये, ठीक है। आर से देखिए, R S T U V W नहीं होगा, E F G H I J K L नहीं होगा, A B C D E F G, A से जी लिख देते हैं, ए से जी, ठीक है। S T U V W O P Q R N O P, ठीक है। फॉरवर्ड में तो एक मिल गया, फॉरवर्ड में एक सबको मिल गया होगा। मनीषा, पवन, अंकुश सैनी, बताइए। रिवर्स में देखिए, रिवर्स में G H I J K L M N O, G I हो गया एक, N O P Q, N O P Q R S T U V नहीं होगा, एन ओ, एक एन ओ हो गया, O P Q R S S T U A B C, ठीक है। तीन आंसर आ गया, वेरी गुड पवन। यहाँ पे गलत है Khushboo, one is not the answer, three is correct, Ankur Saini perfect, very good. Divisor, letters forward, same question practice करिए, D I V I S O R, बताइए how many pairs, forward backward.
स्टार्ट करें। D E F G H I J I J K L M N V I J K S T R S R S T U V W O P Q R S T S T U V I J K. Check करिए जरा, ये एन से नहीं, वैशाली, एन और ओ के बीच में कोई लेटर नहीं है ना, तो जीरो लेटर है। इसका आंसर बताइए, कुछ दिख रहा है इसमें पेयर? एस टी यू वी, इसके अलावा बताइए, एक तो ये है ही है, गलत है। एस के Salim, Sai Krishna, we are answer है, वी आर मतलब एक पेयर है, दैट इज वी आर. दोबारा चेक करिए, क्लियर? चूज द वर्ड, एक वर्ड ऐसा इसमें से सेलेक्ट करिए पांचों ऑप्शन, चारों ऑप्शंस में से, जो बाकी तीनों से अलग हो। ऑड वन आउट मतलब क्या होता है? जो दूसरों से अलग है, डिफरेंट है। Choose the word which is different from the rest. तो हो सकता है ये चारों सेम हो, चारों सेम हो, तो आंसर हो जाएगा नन ऑफ दीज, मतलब कि इनमें से कोई भी अलग नहीं, सारे सेम पैटर्न को फॉलो कर रहे हैं। तो यहाँ पे आपको पैटर्न को पिक करना है, ठीक है। देखिए क्या लॉजिक फॉलो हो रहा है। ए सी ई जी, कितने लेटर्स का गैप है, अपोजिट लिखा हुआ है, कुछ भी लॉजिक हो सकता है, जो हमने आज पढ़ा है उसी में से होगा, उसके बाहर कुछ नहीं होगा, ठीक है। ढूंढिए, देखिए ए सी ई जी ए बी सी, यहाँ पर एक अल्फाबेट मिसिंग है, सी डी ई एक अल्फाबेट, ई एफ जी एक अल्फाबेट। तो ये मैंने क्या लिख दिया कि भाई ए सी ई जी में क्या क्या एक एक अल्फाबेट मिसिंग हो रहा है।
यहाँ पे देखते हैं एल देखिए, एम एन ओ दो अल्फ़ाबेट गायब है, ओ पी क्यू आर दो अल्फ़ाबेट गायब है, आर एस टी यू दो अल्फ़ाबेट गायब है, ठीक है। बी एफ जी एन इसको देखते हैं, B C D E F यानी कि तीन alphabet, F G H I J तीन अल्फ़ाबेट, जे के एल एम एन तीन अल्फ़ाबेट। तो कुछ पैटर्न सिमिलरिटी दिख रही है कि इन सब में जो अल्फ़ाबेट्स है उनके बीच का जो गैप है वो यूनिफॉर्म है, भले ही वो एक हो दो हो तीन हो, बट यूनिफॉर्म है। ये चीज़ हमने नोटिस कर ली। आगे देखिए पी क्यू आर यहाँ पर एक है, R S T T U V V W X Y यहाँ पर तीन, तो इसलिए ये गलत है और इसलिए ये हमारा आंसर है, बिकॉज जो ऑप्शन डी है वहाँ पर जो गैप है वो यूनिफॉर्म नहीं है, गैप जो है वो यूनिफॉर्म नहीं है, इसलिए वो ऑड वन आउट है, बाकियों से अलग है। क्या इतना क्लियर है? ठीक है, चलिए तो आज के सेशन को हम यहीं पे वाइंड अप करेंगे एंड दो तीन चार क्वेश्चंस और हैं, थोड़ी सी चीज़ें और डिस्कस करनी है, तो वो हम मतलब क्वेश्चंस ही हैं बेसिकली, वो हम कल की क्लास में डिस्कस कर लेंगे। दो चार क्वेश्चन और हैं, ठीक है। चलिए, सो काफ़ी चीज़ें आप लोग पूछ रहे थे कोर्स रिलेटेड, एक बार देख लेते हैं। तो आपको ये हमारे होम पेज पे आपको जाना है। होम पेज पे जाने के बाद all courses, then S B I C B O दिख जाएगा आपको। कोर्स आपको एक ही कोर्स है जो जस्ट आज से ही स्टार्ट हुआ है। तो यहाँ पे आपको सारी डिटेल्स, जो भी डिटेल्स आपको चेक करनी है आप क्लिक कर लेना, ठीक है। आज से स्टार्ट हो चुका है। कौन सी क्लास कब है, तीन नवंबर से स्टार्ट है, टाइमिंग नौ से साढ़े सात है, बीच बीच में क्लासेज हैं और पूरा शेड्यूल। आप लोग पूछ रहे थे कि टाइम टेबल क्या है, शेड्यूल क्या है, देखिए सारी चीज़ें आपको विजिबल, एक बार हट जाते हैं, देख लीजिए, ठीक है। तो रीजनिंग की क्लास दस से ग्यारह अभी हो ही गई है, ठीक है। नौ से दस आपकी जीए लाइव क्लास हो चुकी होगी। और कौन कौन सी, तीन तारीख को देखिए आज कौन कौन सी क्लास है। शाम को साढ़े छः से साढ़े सात इकोनॉमी की लाइव क्लास है, आज की बात कर रहे हैं। एक से दो आपकी इंग्लिश की लाइव क्लास है, ये सारी तीन तीन नवंबर वाली है, फिर ग्यारह की, ठीक है। तो जो इस मतलब आज जो क्लासेस है कल से रेगुलर फिर उसी टाइम स्लॉट पे स्टार्ट हो जाएंगी, ये केवल आज का था, ठीक है। और रही बात इसके कॉस्ट की, प्राइस की, तो इतना आपको नहीं पे करना है, जस्ट आपको try using code Y five three seven, Y five three seven, तो ये है प्राइस जो रिड्यूस, जैसे अच्छा अच्छा मैंने आपको जो बताई थी that will be seventy seven percent off. And अगर आप ऐप पे जाते हैं, अगर आप ऐप से परचेज करते हैं तो सेवेंटी एट परसेंट एक और एक्स्ट्रा आपको मिल जाएगा, that will be seventy eight percent off मिल जाएगा, तो ट्वेंटी सेवन हंड्रेड समथिंग। और अगर ट्वेंटी मतलब आप ऐप से लेते हैं तो एक परसेंट और कम कर लो, थोड़ा सा और रिड्यूस हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे सो और भी इंपॉर्टेंट कोर्सेज हैं, बिकॉज आप देखिए यहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं इंग्लिश मीडियम बैचेस में, जहाँ पे सारे कोर्सेज आपको इंग्लिश मीडियम इंग्लिश लैंग्वेज में पढ़ाए जाएंगे। तो ये आपका SBI क्लरिकल हो गया, SBI PO हो गया। अब जो नेक्स्ट मेन बैच है that is IBPS PO। कल ही रिजल्ट आउट हुआ है। आई होप आप में से काफ़ी लोगों ने क्लियर किया होगा, और जिनका नहीं भी हुआ do not lose any hope, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ है। जिनका हो गया है अब आपको क्या चाहिए, एक फिर से डेडिकेटेड, अ, सिस्टम चाहिए जहाँ पे आप पढ़ सकते हैं अपने मेंस की तैयारी के लिए। तो ये आपका IBPS PO mains batch है, reasoning will be taken by me. कल से स्टार्ट है फोर्थ नवंबर। तो यहाँ पर भी आपको इसकी प्राइस जो है इतनी पे नहीं करनी है, just try using code Y five three seven, ये और रिड्यूस होगी, it will be close to of eighteen hundred. ठीक है, सो बहुत बहुत धन्यवाद सभी लोगों का सेशन में ऐड होने के लिए, चाहे आप वाई टी पे हो चाहे आप पेड कोर्सेज पे हो। तो जो कोर्स पे हैं वो तो कल दोबारा मुलाकात होगी, और जो वाई टी वाले स्टूडेंट्स हैं, जो वाई टी पे हमारे सेशंस हैं, तो इससे रिलेटेड SBI CBO से रिलेटेड डेली रीजनिंग की क्लास यूट्यूब चैनल पे होती है, एंड टाइमिंग जो है उसका थ्री थर्टी पी एम है, तो आप उसे ज्वाइन करिए। ठीक है, तो मिलते हैं अगली क्लास में। Have a wonderful day, take care and good bye.